नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा में प्रश्नों का बदलेगा पैटर्न। मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2023 में प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव होगा, तैयारी पूरी है। परीक्षा वर्ष 2022 की तरह दो टर्म में ही ली जाएगी, पर प्रश्न का पैटर्न अलग रहेगा। 40 अंक की परीक्षा में 30 अंक के प्रश्न एक एक अंक के होंगे, वहीं इसमें 20 अंक के प्रश्न बहुविकल्पी होंगे। इसके अलावा परीक्षार्थी को पाँच प्रश्नों का उत्तर एक एक शब्द में, वहीं पाँच प्रश्न का उत्तर एक एक पंक्तियों में देना होगा। ये प्रश्न भी एक एक अंक के होंगे। एक अंक के कुल प्रश्नों की संख्या तीस होगी। इसके अलावा तीन प्रश्न ढाई ढाई अंक के होंगे। इनमें से किसी दो प्रश्न का जवाब परीक्षार्थी को देना होगा। इसके अलावा एक प्रश्न पाँच अंक का होगा। पाँच अंक के प्रश्न के लिए भी परीक्षार्थी को दो विकल्प दिए जाएंगे। अढ़ाई अंक के प्रश्न का जवाब पाँच पंक्तियों में देना होगा। वहीं दोनों टर्म की परीक्षा का प्रारूप एक समान होगा। दोनों टर्म मिलाकर अस्सी अंक की परीक्षा होगी। हेमंत सोरेन आज एक साथ सभी डीसी से मिलेंगे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को एक साथ राज्य के सभी जिला के उपायुक्तों के साथ सरकार की योजनाओं की प्रगति की समीक्षा करेंगे। इस मौके पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह सहित सभी विभागीय प्रमुख भी उपस्थित रहेंगे। उपायुक्तों को योजनाओं की अद्यतन स्थिति की जानकारी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाली बैठक में शामिल होने को कहा गया है। बैठक में मुख्यमंत्री कार्मिक विभाग की ओर से कक्षा एक से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को जाति प्रमाण पत्र जारी करने संबंधी निर्देश की प्रगति की समीक्षा भी करेंगे। राज्य सरकार ने इस संबंध में आदेश जारी कर प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश दिया था। dumka में लूट का विरोध करने पर अपराधियों ने कांस्टेबल को मारी गोली। Jharkhand के उपराजधानी dumka में लगातार आपराधिक घटनाएं तेजी से बढ़ रही है। पिछले दिनों चोरों के आतंक से दुमकावासी काफी परेशान थे। वहीं एक बार फिर dumka नगर थाना क्षेत्र के एसपी और अनुमंडल आवास से कुछ ही दूरी पर स्थित चर्च के पास अज्ञात अपराधियों ने एक कांस्टेबल को गोली मार दी है। अपराधियों ने छिनताई के दौरान dumka रामगढ़ थाना में पदस्थापित सिपाही को गोली मार दी। गनीमत रही कि गोली सिपाही के पैर में लगी है, जिससे सिपाही बच गया। घायल अवस्था में सिपाही को dumka के फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल में पहुंचाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। सात हजार रुपये के लिए युवक का अपहरण कर हत्या। Ranchi के ठाकुर गांव थाना क्षेत्र में महज सात हजार रुपये के लिए युवक की हत्या का मामला सामने आया है। राज से पर्दा उठाने के लिए पुलिस ने उस शव को कब्र खोदकर निकाला, जिसे हत्या के बाद दफना दिया गया था। जानकारी के मुताबिक मोती नाम के युवक की गुमशुदगी को लेकर पिता ने ठाकुर गांव पुलिस के पास एफआईआर दर्ज कराई थी।
एफआईआर दर्ज कराने के बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई। इसी दरमियान कार्रवाई करते हुए मिले सुराग के आधार पर मुरमगड़ा निवासी छितेश्वर लोहरा को गिरफ्तार कर कड़ाई से पूछताछ की। पुलिसिया पूछताछ में आरोपी छितेश्वर लोहरा ने अपने सहयोगियों के साथ मृतक युवक का अपहरण कर हत्या करने की बात कबूल की है। Jharkhand में अस्थायी अमीनों की बहाली की मांग तेज। Jharkhand प्रशिक्षित अमीन एसोसिएशन के सदस्यों ने रांची के मोराबादी में Jharkhand में अस्थायी अमीनों की बहाली की मांग को लेकर बैठक की। बैठक की शुरुआत में भगवान बिरसा मुंडा अमर रहे के नारे लगाए गए। बैठक में अध्यक्ष गौरव अग्रवाल ने कहा है कि सरकार और राज्य को अमीनों की काफ़ी ज़रूरत है। प्रशिक्षित युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। अगर सरकार जल्द अस्थायी बहाली करती है तो युवाओं का भविष्य भी सुरक्षित होगा। राज्य में अपराध का ग्राफ भी घटेगा, जिससे भूमि विवाद को कम किया जा सके। लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाला प्रेमी ने प्रेमिका को गोली मारकर की हत्या। Jharkhand की राजधानी रांची के चान्हो इलाके में रहने वाले राजू उरांव ने सोमवार की सुबह अपनी प्रेमिका खुशबू की गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। राजू घटना को अंजाम देने के बाद मौके से फरार हो गया। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया है कि राजू और खुशबू लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। दोनों पिछले एक साल से साथ में रह रहे थे। रविवार की रात दोनों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया था। इसी को लेकर सोमवार की सुबह राजू ने खुशबू को गोली मार दिया। Jharkhand के सभी एकलव्य व आश्रम मॉडल आवासीय विद्यालयों में मल्टी पेपर ऑडिटोरियम। Jharkhand की राजधानी स्थित रांची विश्वविद्यालय में अनुसूचित जनजाति की छात्राओं के लिए हॉस्टल का निर्माण होगा। यह हॉस्टल 80 बेड का होगा, जिसका निर्माण रांची विश्वविद्यालय के परिसर में कराया जाएगा। साथ ही राज्य में संचालित सभी एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों में 500 सीट तथा आश्रम मॉडल आवासीय विद्यालय में 250 सीट के मल्टीपर्पज ऑडिटोरियम का निर्माण कराया जाएगा। कल्याण विभाग ने इस योजनाओं पर स्वीकृति देते हुए टेंडर प्रक्रिया पूरी करने की जिम्मेदारी भवन निर्माण कारपोरेशन को सौंपी है। Ranchi में इस साल दुर्गा पूजा होगा खास। पिछले दो सालों से कोरोना की वजह से दुर्गा पूजा पंडालों की रौनक गायब थी, लेकिन इस बार मां दुर्गा की आराधना के लिए पूरे देश के विभिन्न राज्य समेत Jharkhand की राजधानी रांची से भी भक्त अभी से ही तैयारी को लेकर पूरे उत्साह के साथ जुटे हुए हैं। राजधानी रांची के लोगों के लिए इस बार दुर्गा पूजा बेहद खास होने वाला है। जानकारी के अनुसार रांची में इस साल सौ से ज़्यादा पूजा पंडाल बनाए जा रहे हैं। बंगाल सहित विभिन्न राज्यों से आए कारीगर पूजा पंडाल का निर्माण कर रहे हैं। रात दिन पूजा पंडाल निर्माण में लगे कारीगरों ने दुर्गा पूजा की चतुर्थी तक इसे तैयार करने का लक्ष्य रखा है।
जदयू के मीडिया प्रभारी की डेंगू से मौत। जदयू के प्रदेश मीडिया प्रभारी जफर कमाल का रविवार को असामयिक निधन हो गया। वे पिछले कई दिनों से डेंगू से पीड़ित थे, उनका इलाज चल रहा था। Ranchi के अंजुमन इस्लामिया अस्पताल में उनका निधन हुआ। वे अपने पीछे पत्नी, दो बेटी और एक बेटा का भरा पूरा परिवार छोड़ गए। उनके निधन पर प्रदेश अध्यक्ष खीरू महतो ने कहा है कि जफर सामाजिक कार्यकर्ता होने के साथ ही जनता दल के काल से ही पार्टी के समर्पित सिपाही रहे। प्रदेश प्रभारी सह बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार ने उनके परिजनों से दूरभाष पर बात की और उन्हें ढांढस बढ़ाया। Jharkhand में 1932 khatiyan पर भड़के विधायक। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली राज्य मंत्रिपरिषद द्वारा 1932 के सर्वे खतियान को पूरे राज्य में स्थानीयता का आधार बनाने संबंधी घोषणा पर झामुमो के लातेहार से विधायक बैद्यनाथ राम ने कहा है कि एक ही डंडे से सबको नहीं हाँक सकते। राज्य के कई जिलों में 1932 के बाद जमीन का सर्वे हुआ है। लातेहार में 1965 और उसके बाद सर्वे हुआ है। उस आधार को भी सरकार को ध्यान में रखना होगा। हेमंत सोरेन के विधायक ने सवाल उठाया है कि जिन लोगों के पास 1932 khatiyan नहीं है उनको क्या राज्य से बाहर कर देंगे। लातेहार के 11,000 से अधिक गांवों में बाद में 1965 के आसपास सर्वे हुआ। 80% स्थानों पर सर्वे को लेकर विवाद है। यह मामला न्यायालय में चल रहा है और उन्होंने इस मामले को जोर शोर से Jharkhand विधानसभा में भी इसे उठाया है। पारा शिक्षकों को आकलन परीक्षा में उत्तीर्ण के लिए चार अवसर। पारा शिक्षकों को आकलन परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए अधिकतम चार अवसर मिलेंगे। यदि कोई पारा शिक्षक पहली आकलन परीक्षा में शामिल नहीं होता है तो यह मान लिया जाएगा कि वह इस परीक्षा में शामिल होने के लिए एक अवसर का उपयोग कर लिया है। यदि कोई पारा शिक्षक चार अवसर उपभोग करने के बाद यह परीक्षा उत्तीर्ण नहीं करता है तो वह सेवा से हटाया नहीं जा सकेगा। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए सामान्य श्रेणी के पारा शिक्षकों को 40% तथा आरक्षित श्रेणी के पारा शिक्षकों को 35% अंक लाना अनिवार्य होगा। Jharkhand में डेंगू के मिले अंठानवे मरीज। रिम्स के आइसोलेशन वार्ड में डेंगू के सात मरीज भर्ती है। वहीं कई मरीजों का प्लेटलेट पैंतालीस हजार से कम हो गया है। उन्हें आवश्यकता अनुसार प्लेटलेट चढ़ाया जा रहा है। वहीं मेदांता अस्पताल में डेंगू के एक संदिग्ध मरीज की मौत भी हो गई है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग डेंगू से मौत नहीं मान रहा। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में इस साल अब तक डेंगू के अंठानवे मरीज मिले हैं, लेकिन डेंगू से एक भी मौत नहीं हुई है। मालूम हो कि रिम्स के माइक्रोबायोलॉजी विभाग में Ranchi सहित अन्य जिलों के डेंगू के सैंपल की जांच की जा रही है। इधर जदयू के प्रदेश मीडिया प्रभारी जफर कमाल का निधन रविवार को हो गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.